Hello friends, welcome to Adikansha classes. आज हम करेंगे जून मंथ की सभी नियुक्तियों के बारे में क्वेश्चन आंसर्स। जून के महीने में जो भी नए ब्रांड एम्बेसडर बने हैं, जिन्होंने भी नया पद ग्रहण किया है, उन सभी के बारे में क्वेश्चन आंसर्स हम इस वीडियो में करने वाले हैं। तो बिना देर करते हुए चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। हाल ही में सेल के अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक के रूप में किसने कार्यभार संभाला है? अमरेंदु प्रकाश ने। इन्होंने 31 मई 2023 को ये पद संभाला है। इससे पहले अमरेंद्र प्रकाश सेल के बोकारो स्टील प्लांट के डायरेक्टर इंचार्ज थे। इनसे पहले सेल के अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक के पद पर श्रीमती सोमा मंडल कार्यरत थी, जिनका रिटायरमेंट 30 अप्रैल 2023 को हुआ। थोड़ा सेल के बारे में, सेल का full form steel authority of India limited है। सेल की स्थापना 24 जनवरी उन्नीस सौ तिहत्तर, नाइनटीन सेवेंटी थ्री में हुआ था और सेल का मुख्यालय नई दिल्ली में है। हाल ही में विश्व मौसम विज्ञान संगठन की पहली महिला महासचिव किसे नियुक्त किया गया? सेलेस्ते साउलो को। सेलेस्ते साउलो ने 2014 से अर्जेंटीना की नेशनल मेटेरोलॉजिकल सर्विस के डायरेक्टर के रूप में कार्य किया है। अब इन्हें वर्ल्ड मेटेरोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन की जनरल सेक्रेटरी नियुक्त किया गया है। डब्ल्यू एम ओ के बारे में, इसकी स्थापना 1950 में हुई थी। इसका मुख्यालय स्विट्जरलैंड के जिनेवा में है। हाल ही में भारत के अगले स्वास्थ्य सचिव के रूप में किसे नियुक्त किया गया? सुधांशु पंत को। अभी राजेश भूषण केंद्रीय स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय में सचिव के पद पर कार्यरत हैं, जिनका रिटायरमेंट 31/8/2023 को होगा। इनके बाद वरिष्ठ आईएएस अधिकारी सुधांशु पंत को इस पद पर नियुक्त किया जाएगा। हाल ही में बीएसएफ के नए महानिदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? नितिन अग्रवाल को। ये भारतीय पुलिस सेवा के वरिष्ठ अधिकारी हैं। इससे पहले बीएसएफ के महानिदेशक पंकज सिंह थे, जो अब से छः महीने पहले 31 दिसंबर 2022 को रिटायर हुए। इस बीच सीआरपीएफ के महानिदेशक सुजॉय लाल थाउसेल ने बीएसएफ के प्रमुख के रूप में अतिरिक्त कार्यभार संभाला। अब इस पद पर केरल कैडर के 1989 बैच के आईपीएस अधिकारी नितिन अग्रवाल को नियुक्त किया गया है। हाल ही में श्रीचंद्र हिंदुजा की मृत्यु के पश्चात हिंदुजा ग्रुप के नए अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया? गोपीचंद हिंदुजा को। श्रीचंद हिंदुजा के पिता परमानंद दीपचंद हिंदुजा ने सन 1914 में हिंदुत्व की ग्रुप की शुरुआत की थी, हिंदुत्व ग्रुप की शुरुआत की थी। भारत और पारस के बीच व्यापार संबंध स्थापित करने का श्रेय इन्हीं को जाता है। अभी 27 मई 2023 को हिंदुजा ग्रुप के अध्यक्ष श्रीचंद हिंदुजा का देहांत हो गया। इसके बाद यूके की हिंदुजा ऑटोमोबाइल्स लिमिटेड के अध्यक्ष गोपीचंद हिंदुजा को इस ग्रुप का अध्यक्ष बनाया गया, हिंदुजा ग्रुप का अध्यक्ष बनाया गया। हाल ही में भारतीय विशिष्ट पहचान प्राधिकरण UIDAI का सीईओ किसे नियुक्त किया गया? अमित अग्रवाल को। इससे पहले सौरभ गर्ग इस पद पर कार्यरत थे। उनके बाद 19 जून 2023 को senior IAS officer Amit Agarwal को इस पद पर नियुक्त किया गया। ये छत्तीसगढ़ कैडर के 1993 बैच के आईएएस अधिकारी हैं।
हाल ही में रैंगलर का ब्रांड एम्बेसडर किसे नियुक्त किया गया? भारतीय महिला क्रिकेटर स्मृति मंधाना को। यह भारतीय महिला क्रिकेटर हैं। रैंगलर के अलावा यह Gulf of India, G U V I, Herbalife Nutrition, Hyundai Motors India, I C I C bank और प्यूमा की भी ब्रांड एम्बेसडर हैं। हाल ही में मणिपुर हिंसा की जांच के लिए केंद्र सरकार द्वारा गठित जांच आयोग के अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया? अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया? अजय लांबा को। मणिपुर में कुकी और मेइती समुदाय के बीच हिंसा की जांच के लिए गृह मंत्रालय ने एक कमेटी का गठन किया है। ये तीन सदस्यों की कमेटी है जिसके अध्यक्ष अजय लांबा को बनाया गया है, जो कि गुवाहाटी के पूर्व न्यायाधीश हैं। Retired IAS officer Himanshu Shekhar Das और retired IPS officer Alok Prabhakar को इस समिति के सदस्य के रूप में नियुक्त किया गया है। ये कमेटी छः महीने में अपनी रिपोर्ट केंद्र सरकार को सौंपेगी। हाल ही में हार्वर्ड के वित्त विभाग की उपाध्यक्ष वाइस प्रेसिडेंट के रूप में किसे नियुक्त किया गया? रितु कालरा को। Ritu Kalra Indian American investment banking and finance management expert हैं। इससे पहले यह फाइनेंस एंड ट्रेजरी में असिस्टेंट वाइस प्रेसिडेंट के पद पर कार्यरत थीं। अब इन्हें हार्वर्ड यूनिवर्सिटी की फाइनेंस एंड वाइस प्रेसिडेंट और चीफ फाइनेंस ऑफिसर के रूप में नियुक्त किया गया है। हाल ही में कंटेनर कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया के अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया? संजय स्वरूप को। अभी इस पद पर 30 सितंबर तक कल्याण राम कार्यरत हैं। इनके बाद सार्वजनिक उद्यम चयन board, the public enterprises selection board panel ने संजय स्वरूप को सीएमडी बनाने की सिफारिश की है। अभी संजय स्वरूप इसी संगठन में डायरेक्टर के रूप में कार्यरत हैं। हाल ही में किसने भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण के महानिदेशक के रूप में कार्यभार संभाला है? श्री जनार्दन प्रसाद ने। अब से पहले जनार्दन प्रसाद इसी विभाग में साउथर्न जोन के एडिशनल डायरेक्टर जनरल और एचओडी के पद पर थे, जो कि अब डॉक्टर एस राजू का स्थान लेंगे। जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के बारे में जीएसआई की स्थापना 4 मार्च अठारह सौ इक्यावन, एटीन फिफ्टी वन में हुई थी। इसका मुख्यालय कोलकाता वेस्ट बंगाल में है। हाल ही में एक्सिस बैंक के गैर कार्यकारी अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया? एन एस विश्वनाथन को। ये आरबीआई के पूर्व डिप्टी गवर्नर हैं, जिनकी सेवानिवृत्ति, इनका रिटायरमेंट मार्च 2020 में हो गया था। एक्सिस बैंक के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ने इन्हें तीन साल के लिए नॉन एग्जीक्यूटिव चेयरमैन नियुक्त किया है। इससे पहले मई 2023 में एक्सिस बैंक ने इन्हें इंडिपेंडेंट डायरेक्टर नियुक्त किया था। एप्सन इंडिया ने अपने इकोटैंक प्रिंटर के लिए ब्रांड एम्बेसडर के रूप में किसे नियुक्त किया है? रश्मिका मंदाना को। एप्सन इंडिया के अलावा ये player spot, seven up, T T K health care, Eva, Janasya, N I C ice cream और कल्याण ज्वेलर्स की भी ब्रांड एम्बेसडर हैं।
हाल ही में खुफिया एजेंसी रॉ के नए प्रमुख के रूप में किसे नियुक्त किया गया? रवि सिन्हा को। रवि सिन्हा छत्तीसगढ़ कैडर के 1988 बैच के आईपीएस अधिकारी हैं। इससे पहले यह कैबिनेट सचिवालय में स्पेशल सेक्रेटरी के पद पर नियुक्त थे। अब इन्होंने सामंत कुमार गोयल के स्थान पर अपना पद संभाला है। सामंत कुमार गोयल का रिटायरमेंट 30 जून को हो गया था। हाल ही पनामा में भारत के अगले राजदूत के रूप में किसे नियुक्त किया गया? सुमित सेठ को। ये 2005 बैच के आईएएस ऑफिसर हैं। इससे पहले यह विदेश मंत्रालय मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स में जॉइंट सेक्रेटरी के रूप में नियुक्त थे। इन्हें दक्षिण अमेरिका के शहर पनामा में भारतीय राजदूत के तौर पर नियुक्त किया गया है। हाल ही में देश की सबसे बड़ी CNG company Indraprastha gas limited के नए एमडी के रूप में किसे नियुक्त किया गया? कमल किशोर चटीवाल को। इंद्रप्रस्थ गैस लिमिटेड देश की सबसे बड़ी सीएनजी डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी है, जिसकी स्थापना 1998 में हुई थी। हाल ही में चीन की ई कॉमर्स कंपनी अलीबाबा के सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया? एडी वू को। हाल ही में महेश कुमार जैन के स्थान पर आरबीआई के डिप्टी गवर्नर के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? स्वामीनाथन जानकी रमन को। इन्होंने इस पद पर महेश कुमार जैन का स्थान लिया है। महेश कुमार जैन ने 22 जून 2023 को अपना पाँच साल पूरा होने का कार्यकाल समाप्त किया। अब स्वामीनाथन जानकी रमन को तीन साल के लिए डिप्टी गवर्नर के रूप में नियुक्त किया गया है। हाल ही में फिनलैंड के प्रधानमंत्री के रूप में किसे चुना गया? पैट्री ऑर्पो को। पैट्री ऑर्पो वर्ष 2017 से 2019 तक फिनलैंड के उप प्रधानमंत्री रह चुके हैं। इन्हें अब सन्ना मारिन के स्थान पर प्रधानमंत्री के रूप में नियुक्त किया गया है। तो फ्रेंड, जैसा कि मैंने शुरू में बताया था, मैंने इस वीडियो में सिर्फ जून की नियुक्तियों के क्वेश्चंस को ऐड किया है। जून के सभी इंपॉर्टेंट Current Affairs के लिए मैंने अलग से एक वीडियो बनाई है। एक बार इस वीडियो को जरूर देखें, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए आगे चलते हैं। हाल ही में विश्व मौसम विज्ञान संगठन के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? अब्दुल्ला अलमंडोस। विश्व मौसम विज्ञान संगठन के अध्यक्ष हर चार साल के लिए नियुक्त किए जाते हैं। इस बार 2023 से 2027 तक अब्दुल्ला अलमंडोस को विश्व मौसम विज्ञान संगठन के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है। इससे पहले इस पद पर प्रोफेसर गेरहार्ड एड्रियन थे। अच्छा, इससे पहले हमने पढ़ा है कि विश्व मौसम विज्ञान संगठन की पहली महिला महासचिव जनरल सेक्रेटरी कौन थी? वो सेलेस्टे साउलो को नियुक्त किया गया था। मौसम विज्ञान संगठन के बारे में, इसकी स्थापना 1950 में हुई थी। इसका मुख्यालय जेनेवा स्विट्जरलैंड में है। हाल ही में द हिंदू ग्रुप के नए अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया? निर्मला लक्ष्मण को। निर्मला लक्ष्मण को तीन साल की अवधि के लिए the Hindu group publishing private limited के निदेशक मंडल का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। इन्होंने सुश्री मालिनी पार्थसारथी की जगह ली है, जिन्होंने अपना तीन साल का कार्यकाल पूरा होने पर पाँच जून 2023 को बोर्ड की बैठक में अध्यक्ष पद से इस्तीफा दे दिया था।
हाल ही में संयुक्त राष्ट्र महासभा के अठहत्तरवें 78 नंबर के सत्र के अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया? डेनिस फ्रांसिसी को। डेनिस फ्रांसिस त्रिनिदाद और टोबैगो के राजदूत हैं। इस पद पर यह हंगरी के राजनयिक कसाबा कोरोसी का स्थान लेंगे। डेनिस फ्रांसिस सितंबर 2023 से शुरू होने वाले सत्र की अध्यक्षता करेंगे। यूएनजी के बारे में, यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली, इसकी स्थापना 1945 में हुई थी। इसका मुख्यालय यूएसए न्यूयॉर्क में है और कुल 193 देश इसके सदस्य हैं। हाल ही में गिफ्ट सिटी का नया अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? हसमुख अधिया को। गिफ्ट सिटी की फुल फॉर्म हम जानेंगे तो Gujarat international finance tech city इसकी फुल फॉर्म है। इसको इंटरनेशनल फाइनेंस सर्विस को प्रमोट करने के लिए गुजरात में बनाया जा रहा है। अभी हसमुख अधिया को इसका अध्यक्ष नियुक्त किया गया है, जो कि बैंक ऑफ बड़ौदा के गैर कार्यकारी अध्यक्ष और गुजरात केंद्रीय विश्वविद्यालय के चांसलर के रूप में कार्य कर रहे हैं। हाल ही में ब्रिक्स सीसीआई वुमन वर्टिकल के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया? रूबी सिन्हा को। इससे पहले शबाना नसीम इस पद पर नियुक्त थी। अभी शी एट वर्क की संस्थापक रूबी सिन्हा को अगले तीन साल के लिए ब्रिक्स सीसीआई वुमन वर्टिकल की अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है। हाल ही में डीबीएस बैंक की भारतीय यूनिट के नए एमडी और सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया? रजत वर्मा को। अभी तक इस पद पर नीरज मित्तल कार्यरत थे, जो कि अब ऑस्ट्रेलिया में डीबीएस बैंक के कंट्री हेड के रूप में नियुक्त हुए हैं। उनके स्थान पर भारत की यूनिट में रजत वर्मा को एमडी और सीईओ के रूप में नियुक्त किया गया है। हिंदुस्तान यूनिलीवर लिमिटेड के नए एमडी एंड सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया? रोहित जावा को। इससे पहले यह लंदन में हिंदुस्तान यूनिलीवर की पेरेंट कंपनी यूनिलीवर के चीफ ऑफ ट्रांसफॉर्मेशन पद पर नियुक्त थे। अभी यह संजीव मेहता के स्थान पर कार्य करेंगे।